लोहिया महाविद्यालय के यूट्यूब चैनल पर हिंदी के सभी नियमित विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत। आप सभी को बहुत बहुत बधाई कि आपको लोहिया कॉलेज में एडमिशन मिला। तो बच्चों, हमारी क्लासेस जो है ऑनलाइन ही होगी और हमें ऑनलाइन ही पढ़ना पड़ेगा। तो आप लोग जो है अपने जो भी आपके ग्रुप पे वीडियो हैं उनको देखना, पढ़ना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। मैं आपको हिंदी पढ़ाऊँगी और हिंदी में आपके पाँच प्रोफेसर हैं जो आपको पढ़ाएँगे और आप हमारा सहयोग करें, क्योंकि आप अगर वीडियोस नहीं देखेंगे तो आप पढ़ नहीं पाएँगे। तो प्लीज़ ज़रूर सभी बच्चे वीडियो देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अन्य अपने दोस्तों को कहें, अपने सहपाठियों को बताएँ जिनको भी आप जानते हैं कि वो इसको देखें। तो आज बच्चों अपन पाठ्यक्रम पर चर्चा कर लेते हैं। <coughs> मैं प्रथम प्रश्न पत्र के बारे में आपको बताती हूँ। जो प्रथम प्रश्न पत्र है हिंदी साहित्य का, उसका जो नाम है वो है प्राचीन एवं मध्यकालीन काव्य। यानी अपन प्राचीन और मध्यकाल के जो भी कवि हैं उनको पढ़ेंगे, इस साहित्य के इतिहास को पढ़ेंगे और क्या-क्या पढ़ेंगे जो मैं आगे आपको बताती रहूँगी। यानी आपके पाँच इकाइयों में विभाजित होगा आपका सिलेबस, ठीक है। पाँच इकाइयों में आपकी जो पाठ्य पुस्तक है प्राचीन और मध्यकालीन काव्य, उसमें से पहली, दूसरी, तीसरी और ये तीन इकाइयाँ हैं, ये तो आपकी पुस्तक पर आधारित हो गई, व्याख्याएँ और प्रश्न पूछे जाएँगे। चौथी इकाई जो है वो हिंदी साहित्य के आदिकाल और भक्ति काल से संबंधित प्रश्नों के ऊपर होगी। तो मैं आपको ई कंटेंट भी देती रहूँगी, आपको मतलब नोट्स देती रहूँगी और वीडियोस भी बना के हम डालेंगे। और क्योंकि वीडियोस बहुत लंबी अवधि के नहीं हो सकते, इसलिए वीडियोस के भरोसे तो पूरा सिलेबस हो नहीं सकता, तो आपको ई कंटेंट डालते रहेंगे, बीच-बीच में वीडियोस डालते रहेंगे। तो बच्चों, चौथी इकाई मैंने बताया आदिकाल और भक्ति काल का परिचय है ना। और पांचवी इकाई जो है उसके अंदर काव्य शास्त्र से संबंधित जैसे अलंकार हुए, शब्द शक्तियां, गुण दोष, काव्य के दोष, काव्य के गुण, ये सब आपके आएँगे। तो अब अपन चर्चा कर लेते हैं जो पहली इकाई है उसमें कौन-कौन से कवि हैं।
आपको मैं व्याख्या की वीडियोस बना के डालूँगी और प्रश्न की जो है वो आपको ई कंटेंट में दे दूँगी, नोट्स दे दूँगी। ग्रुप पर आते रहें, डेली देखते रहें और वीडियोस वगैरह को लाइक करें। अब आप देखिए, प्रथम जो इकाई है उसके अंदर आपके कौन कौन से कवि हैं? वीसल देव रासो है, नरपति नाल जिनके कवि हैं, उनका लिखा हुआ वीसल देव रासो है। और दूसरा जो है ढोला मारूरा दूहा, ये आपके मालवणी विलाप जो है, मालवणी का विरह, वो इसके अंदर आता है। तो दो कवि हुए। <clears throat> तीसरे कवि हैं विद्यापति, भनई विद्यापति। तो इसका कृष्ण मोहन झा का संपादन किया हुआ, तो उसमें से आपके कुछ पद हैं। तो विद्यापति हो गया। चौथे हैं अमीर खुसरो। अमीर खुसरो के दोहे आपके इस प्रथम इकाई में आएँगे। तो आप देखिए, चार कवि आपके प्रथम इकाई में हो जाते हैं। अब अपन बात करते हैं इकाई द्वितीय की। तो दूसरी इकाई में बच्चों आपके होगा कबीरदास जी। कबीरदास जी के गुरुदेव को अंग, विरह को अंग, कथनी बिन करनी को अंग, भेष को अंग और पद हो गए। तो ये हो गए आपके कबीरदास जी जो आपके सिलेबस में हैं, यानी कबीर की कविताएँ हो गई। और फिर अगला छठा जो कवि है, यानी पांचवा, चार तो उस इकाई में हो गए, प्रथम इकाई में पांचवा कवि कबीरदास हो गया, छठा कवि सेकंड इकाई की अपन बात कर रहे हैं जायसी। जायसी का मानसरोदक खंड आपके और नागमती वियोग खंड दो आपके सिलेबस में हैं। तो अपन ये दोनों करेंगे, आपको व्याख्याएँ मैं करवाऊंगी और वीडियो डाल दूंगी, आप पढ़ते रहना। फिर आपके आते हैं विनय पत्रिका तुलसीदास की। तुलसीदास जी की विनय पत्रिका, इसके कुछ पद आपके सिलेबस में है। फिर आता है आठवां कवि, सातवें तुलसीदास हुए तो आठवां कवि आता है सूर सौरभ, सूरदास जी का। तो सूरदास जी की कविताएं पद जो हैं वो आपके सिलेबस में है। तो ये सात कवि, सॉरी आठ कवि जो आपके हैं दो इकाइयों में हो गए, चार चार दोनों में हो गए। अब अपन तीसरी इकाई पे चलते हैं, इसमें मीराबाई के पद हैं, ठीक है, मीराबाई के पद, फिर रहीम जी के पद हैं, रसखान जी के पद हैं और सहजोबाई के पद हैं। सहजोबाई तक यानी अपने सारे के सारे मिलाकर के चार चार कवि हर इकाई के अंदर आते हैं। अब अपने को इन चारों इकाइयों से क्या होगा कि इनमें जैसे ए बी सी ए ब से तीन खंडों में प्रश्न पूछेंगे। तो जो पहली इकाई, अभी मैं इन तीन इकाइयों की बात कर रही हूँ, चौथी और पांचवी की बाद में करूँगी। इन तीन इकाइयों को क्योंकि अभी अपन ने देखा है तो जो अखंड है, प्रत्येक इकाई, पाँचों इकाई है ना, उससे दो प्रश्न रखते हुए पाँच इकाइयों से दस लघुत्तरात्मक प्रश्न पूछेंगे। दस प्रश्न पूछेंगे, पचास शब्द सीमा है और बीस नंबर के हो गए ये आपके, ठीक है। फिर ब जो है, ब में जो है पाँच इकाइयों में से, ये जो पाँचों इकाइयां हैं इसमें से सात व्याख्यात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी व्याख्याएं होंगी, जिसमें से पाँच करनी जरूरी है, आपको आवश्यक है। तो फिर स पार्ट जो है, भाग जो है प्रश्न पत्र का, उसमें पाँचों इकाइयों में से चार आलोचनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे, आलोचनात्मक एवं विश्लेषणात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें प्रत्येक इकाई से अधिकतम एक प्रश्न पूछा जाएगा। हर इकाई को कवर करते हुए एक निबंधात्मक प्रश्न होगा। जो आपका पहला अ इकाई में जो अ भाग है उसमें पचास शब्द सीमा पचास है और बीस नंबर का है। दूसरा जो है वो व्याख्या वाला, ये इसकी दो सौ शब्द सीमा है और चालीस नंबर का है, ठीक है। और फिर स इकाई जो है जिसमें आलोचनात्मक प्रश्न है, पाँच सौ शब्द सीमा होगी और चालीस नंबर का है ये प्रश्न पूरा, यानी चार प्रश्न, दो प्रश्न अनिवार्य प्रश्न दो चार में से, और बीस बीस अंक के हो गए, तो चालीस के हो गए, बीस बीस के हुए इस हिसाब से। तो ये आपके पांचों, चार इका, तीन इकाइयों की अपन ने बात कर ली, ऐसे इनके प्रश्नों का विभाजन हो गया। चौथी इकाई है वो है आदिकाल और भक्ति काल का परिचयात्मक इतिहास लेखन परंपरा, नामकरण, काल विभाजन, परिस्थितियां, प्रवृत्तियां, पूर्वात्तर सीमा निर्धारण, ये सारा इसमें आपके सिलेबस में होगा। ये चौथी इकाई हो गई। इसमें भी वही एक तो एक लाइन वाला जो भी है पचास शब्द सीमा का छोटा प्रश्न, फिर दो नंबर का, और उसके बाद में दूसरा प्रश्न होगा इसके अंदर चालीस नंबर के थोड़े बीच के से प्रश्न होंगे दो सौ शब्दों के, और पाँच सौ शब्दों का होगा, ठीक है। अब पांचवी इकाई आती है जिसके अंदर है काव्यशास्त्र। काव्यशास्त्र में क्या क्या है? अर्थ, अभिप्रेत, व्यवहार, औचित्य, काव्य गुण, दोष, शब्द शक्तियां, अलंकार, अलंकारों के अर्थ, विभिन्न आचार्यों के मत, अलंकार का महत्व, अलंकारों के प्रकार, अलंकारों के उदाहरण और प्रमुख जो अलंकार आपको पूछे जाएँगे उनमें क्या है? अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, दीपक, संदेह, भ्रांतिमान, अपनहुति, दृष्टांत, उदाहरण, विरोधाभास, मानवीकरण, विशेषण विपर्यय, विशेषोक्ति, विभावना। तो ये इतने सारे अलंकार अपने को पढ़ने हैं, बहुत छोटे छोटे से हैं और गणित का सा इसमें आपके नंबर आते हैं अलंकारों में। तो काव्य शास्त्र वाला हिस्सा तो कैसा है, बस याद किया और प्रश्नों के उत्तर दिए। तो बच्चों अपने को क्या करना है, योजनाबद्ध तरीके से व्याख्याएँ और प्रश्नों को लेना है, क्योंकि आप महाविद्यालय में अभी आ नहीं सकते हैं कोरोना की वजह से, तो अपन जितने भी अपने पास संसाधन है ऑनलाइन के उससे हम पढ़ेंगे। और ऐसा कभी न करना कि बिना पढ़े आप बिना देखे ऐसे ही बैठे रहेंगे और आप सोचते हैं कि अंत में थोड़ा बहुत पढ़ के परीक्षा दें, तो इससे किसी का कोई नुकसान नहीं है, न हमारा है न सरकार का है, है ना, न महाविद्यालय का है। इससे आपका अपना व्यक्तित्व विकसित नहीं होगा। तो हर बच्चे को ये ध्यान रखना है कि हम सीमित संसाधनों में पढ़ें और इस लोहिया महाविद्यालय की जो अच्छी परंपरा है उसको आगे बढ़ाएँ। आप क्योंकि नए हैं, मुझे बहुत दुख है इस बात का कि फर्स्ट ईयर में आने वाला बच्चा महाविद्यालय की परंपराओं से परिचित नहीं होगा, इस महाविद्यालय के कैंपस से में फ़िलहाल घूम नहीं सकेगा। तो बच्चों मैं उम्मीद करती हूँ जल्दी से कोरोना दूर हो, आप और हम सम्मुख रह करके पढ़ें और हम आपको जाने, आप हमें जानें। धन्यवाद बच्चों।